जय हिंद दोस्तों, इस वीडियो को बनाने का मतलब है किसी भी न्यू Website ka SEO kaise kare ये आपको बताना। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए, कभी भी कोई न्यू Website होती है तो रेगुलर Website से उसका काम थोड़ा सा अलग ज़रूर होता है, क्योंकि आपको सारा कुछ इनिशियल लेवल से देखना पड़ता है। बाकी का जो काम है वो तो आप नई Website में आप स्टार्टिंग से ही करते हैं, बाकी Website में जो जिस पे काम ऑलरेडी चल रहा है उसमें आपको इवेल्युएट करना पड़ता है कि हाँ कितना काम हुआ है और कहाँ कहाँ पेंडिंग है और क्या काम करने से बेनिफिट मिल सकता है। बट जो नई Website है उसमें सारा कुछ स्क्रैच लेवल से भी करना पड़ता है। अब देखिए, इसके लिए तीन प्रोसेस होता है। एक इनिशियल प्रोसेस होगा, एक ऑन पेज प्रोसेस होगा और एक ऑफ पेज प्रोसेस होगा। मैं अभी इनिशियल प्रोसेस से स्टार्ट कर रहा हूँ, मतलब शुरुआत में आपको किन चीज़ों का ध्यान देना पड़ता है। देखिए, अगर आपने डोमेन नहीं लिया है तो सबसे इंपॉर्टेंट है कि आप मतलब कि बिल्कुल SEO स्पेसिफिक डोमेन लें। फॉर एग्जांपल, आपका कोई लोकल बिजनेस है और आप चाहते हैं कि वो किसी पर्टिकुलर सिटी में रैंक कर जाए, तो उससे रिलेटेड लेंगे तो आप काफ़ी आगे हो जाएंगे। फॉर एग्जांपल, सपोज करो कि आप एक ब्लॉगिंग के लिए एक ब्लॉग बना रहे हो, तो आपका जो डोमेन होना चाहिए वो ब्लॉगिंग टिप्स डॉट कॉम या फिर ब्लॉगिंग ट्रिक्स डॉट कॉम या इस तरीके से कुछ होना चाहिए। इससे आपको SEO में हेल्प मिलेगा। ऐसा नहीं है कि आप कोई और डोमेन लेंगे तो उसे उसे कोई लॉस है, बट अगेन अगर आप इस तरीके से SEO फ्रेंडली यूआरएल लेंगे तो इससे आपको कम में काम करना पड़ेगा और आपको आपकी Website इजीली रैंक कर जाती है। क्यों? क्योंकि Google को इजीली समझ में आ जाता है कि ये Website इसीलिए बनी है और बाकी चीज़ों के लिए नहीं बनी है। और Google एक तरह से एक एल्गोरिथम पर वर्क करता है और उसके लिए काफ़ी हेल्प मिलता है। जो भी उसका क्रॉलर है देखता है और उसको लगता है कि ये जब यूआरएल ही सेम है, इसका डोमेन सेम है, मतलब बिल्कुल कीवर्ड स्पेसिफिक है, दैट मीन्स कि ये Website इसी खास मकसद के लिए बनी हुई है। तो हमेशा आपको SEO ऑप्टिमाइज डोमेन लेना चाहिए, इससे आपको बहुत बेनिफिट मिलता है। दूसरी चीज़ ये है कि जो डोमेन हो वो कंट्री स्पेसिफिक हो तो ज़्यादा बढ़िया है। कंट्री स्पेसिफिक डोमेन, जैसे कि अगर आप इंडिया में हैं और आप इंडिया में ही रैंकिंग चाहते हैं, आपका लोकल बिजनेस है, फिर डॉट कॉम लेने का कोई मतलब नहीं होता, डॉट I N लीजिए। आप ऑस्ट्रेलिया में हैं तो फिर वो डॉट ए यू वाला एक्सटेंशन से लीजिए, तो वो बढ़िया होता है। इसके बाद देखिए, आपको जब डोमेन आपका हो जाता है तो आपकी Website के लिए सिंपल सा चीज़ है कि आप कीवर्ड सर्च करेंगे। बढ़िया कीवर्ड्स होने चाहिए आपकी Website के लिए। अब कीवर्ड्स के लिए आप Google कीवर्ड्स प्लानर से कीवर्ड्स रिसर्च कर सकते हैं। Google कीवर्ड्स कीवर्ड प्लानर होता है, Google एड्स का फ्री टूल होता है, आप वहां से जाके कीवर्ड सर्च कर सकते हैं। इसके लिए मैंने एक ट्यूटोरियल भी बनाया है Google एड्स पे कैसे कीवर्ड सर्च करते हैं। आप जाके सिंपल है, Google एड्स में लॉगिन होंगे और लॉगिन होने के बाद आप वहाँ पे जाने के बाद आप कीवर्ड रिसर्च कर सकते हैं। एग्जाम्पल के लिए मैं आपको दिखा देता हूँ। देखिए, ये आ, एक टूल इसका होता है, यहाँ पे जाएंगे, कीवर्ड प्लानर पे जाएंगे। कीवर्ड प्लानर पे जाने के बाद बस ये, यहाँ पे जाके और आप जो भी चाहते हैं, जैसे कि गेट डिस्कवर न्यू कीवर्ड्स, अब आप यहाँ पे फॉर एग्जांपल आप ब्लॉगिंग के लिए कर, कर रहे हैं तो ब्लॉगिंग टिप्स आपने ये सर्च किया, कोई आपका डोमेन है तो डोमेन में डाल सकते हैं, अगर नहीं डालते तो भी कोई बात नहीं है। अब यहाँ पे आप इंडिया रखना चाहते हैं तो इंडिया रख लीजिए, या फिर आप इंडिया को भी हटाना चाहते हैं, बिल्कुल ग्लोबल रखना चाहते हैं तो सब कुछ हटा के और ऐसे करके और फिर बस गेट रिजल्ट्स कर दीजिए। अब यहाँ से जैसे ही आप गेट रिजल्ट्स करेंगे आप देख सकते हैं कि देखिए वर्डप्रेस टिप्स अलग अलग तरीके का, देखिए ब्लॉग आइडियाज फॉर बिगिनर्स, देखिए इस पे एवरेज मंथली सर्चेज इतने हैं, कंपटीशन लेवल लो है। तो आप इस तरीके के देखिए अलग अलग कीवर्ड्स होंगे, आप जाकर देख सकते हैं, जो आपको कीवर्ड रेलिवेंट लगता है वो यहाँ से ले सकते हैं। तो कीवर्ड रिसर्च का मतलब मेन जो तरीका है वो Google कीवर्ड प्लानर है। सेकेंड चीज़ है आप जाके Google सजेस्ट से भी देख सकते हैं। फॉर एग्जांपल आप यहाँ पे गए और सिंपली आप सर्च किए ब्लॉगिंग टिप्स। अब देखिए जो भी पॉपुलर कीवर्ड्स होते हैं ना Google खुद ब खुद सजेस्ट करता है। अब देखिए Google blog blogging tips for beginners, blogging tips and tricks, blogging tips in Hindi, ये इंडिया में ज़्यादा सर्च हो रहा है। तो इस तरीके का blogging tips for small business. अब मैं ब्लॉगिंग टिप्स फॉर बिजनेस यहाँ पे क्लिक किया। अब आप यहाँ पे देख लेंगे कि जो साइट रैंक करती है वो किस तरीके का, देखिए देख रहे हैं ना title 16 top tips from blogging experts for beginners. तो इस तरीके का जो जो आ, मतलब टाइटल है जो कि आपके कंपटीटर यूज कर रहे हैं, जो साइटें ऑलरेडी रैंक कर रही हैं, तो आप इनसे भी हूबहू नहीं कॉपी करना है, बट इनसे आइडिया लेके और फिर आप अपने हिसाब से एक यूनिक टाइटल दे देंगे तो ज़्यादा बेटर होगा। अब आप देखिए यहाँ पे भी Google सजेस्ट काम कर रहा है। अब यहाँ से भी आप देख सकते हैं कि कौन सा आपके लिए बेटर है, तो यहाँ से भी कीवर्ड रिसर्च कर सकते हैं, Google सजेस्ट से भी कर सकते हैं और कीवर्ड प्लानर से भी कर सकते हैं। तो ये रहा कि मतलब कीवर्ड रिसर्च कैसे करते हैं। और कंपटीटर्स को आपको देखना है, कंपटीटर्स ने क्या क्या किया है, उसके कितने बैकलिंक्स हैं, ठीक है ना। वो लोकल लिस्टिंग पे, अगर आपको लोकल बिजनेस के लिए SEO कर रहे हैं तो लोकल लिस्टिंग पे उसने क्या क्या काम किया है, रिव्यूज अगर देखना है, सोशल मीडिया पे उसका कैसा इंप्रेशन है, है ना, उसका टाइटल डिस्क्रिप्शन क्या है, उसकी कंटेंट की क्वालिटी कैसी है, तो ये सारा कुछ आपको कंपटीटर्स का देखना होता है। और फिर उस हिसाब से अगर उसको बीट करना है तो उस हिसाब से उसे एक बेटर प्लान बनाना ही पड़ेगा, राइट। तो ये आपका इनिशियल जो है जो प्रोसेस होता है वो इतना होगा। इसके बाद आप website में कुछ चेंजेस करेंगे, क्योंकि website बिल्कुल फ्रेश है, website में ऐसा कुछ भी नहीं डाला है जिसको सर्च इंजन समझ भी पाए कि website आखिर में है किस चीज़ के लिए। तो अब इस चीज़ को करने के लिए सबसे पहले जो website के अंदर जो यूआरएल्स होते हैं वो SEO फ्रेंडली होने चाहिए, ठीक है ना। आपका जो भी बिजनेस है, और मान लीजिए आपका पांच बिजनेस है, पांच सर्विसेज है, तो पांच सर्विसेज के लिए अलग अलग होना चाहिए। जैसे X Y Z dot com slash कोई भी जैसे fashion dash institute dash Delhi dot H T M L, आप एग्जाम्पल दे रहा हूँ, तो मतलब कि जो बिल्कुल कीवर्ड स्पेसिफिक और सर्विस स्पेसिफिक यूआरएल रखिए, ठीक है ना। टाइटल, अल्ट और मेटा टैग्स, ये मेटा टैग्स भी रहने चाहिए website पे। फॉर एग्जांपल अगर फैशन डिजाइनिंग का इंस्टीट्यूट है तो आप उसके लिए मेटा टाइटल डालिए और मेटा डिस्क्रिप्शन डालिए, और उस तरीके से होता है। जैसे मैं आपको देखिए यहाँ पे दिखा रहा हूँ, ये पर्टिकुलर पेज है। अब देखिए इसका इसका टाइटल और डिस्क्रिप्शन देखिए, ये ये आपका मेटा डिस्क्रिप्शन हो गया ये, ठीक है ना, और ये देखिए ये टाइटल हो गया। तो इस तरह से टाइटल राइट करते हैं और इस तरीके से डिस्क्रिप्शन राइट करते हैं। तो ये दोनों जरूरी होता है, तो ये जरूर डालना होता है। ये आपका टाइटल और मेटा टैग्स का हो गया। इंटरलिंकिंग भी ज़रूरी होती है, लाइक आपने ऑलरेडी कोई पेज बनाया है अपनी website पे तो उसको इंटरलिंक करिए, इसे Google का क्रॉलर इजीली उस उस पर भी जाएगा, उसको भी क्रॉल करेगा और एक तरह से अथॉरिटी भी बढ़ती है website की। आपने कभी सोचा है कि विकीपीडिया इतना ज़्यादा ऊपर कैसे दिखता है? उसका मेजर फैक्टर है कि उसमें इंटरलिंकिंग बहुत स्ट्रांग होती है। अगर आपने दिल्ली के लिए सर्च किया तो आप देखेंगे दिल्ली से रिलेटेड जितनी भी चीज़ें उसके लिए उसने ऑलरेडी पेजेस बनाए हैं और इंटरलिंकिंग उसका ज़बरदस्त होता है। तो इसीलिए इंटरलिंकिंग ज़रूरी होता है। जैसे देखिए यहाँ पे मैंने एक ऐसे एक्सएमएल साइट मैप का मैंने एक पोस्ट बनाया था, देखिए इसको इंटरलिंक किया हूँ इस पर्टिकुलर पोस्ट में। तो इस तरह से इंटरलिंकिंग ज़रूरी होता है। आपके जितने भी यूआरएल्स है उसके लिए एक साइट मैप बनाना होता है। Google में जाएंगे और साइट मैप क्रिएटर आप सर्च करेंगे और वहाँ से साइट मैप बना लेंगे। तो ये एक साइट मैप बना के फिर उस साइट मैप को Google पे मास्टर टूल्स में, जिसको सर्च कंसोल बोलते हैं आज, तो सर्च कंसोल में जाके उसमें ऐड कर देना पड़ता है। Web master tools and analytics, मतलब कि सर्च कंसोल और वेब मास्टर टूल्स जो है सेम ही होता है, और फिर Google एनालिटिक्स, ये दोनों को आपको अपनी website पर इंस्टॉल करना है। आप ये सिंपल सा प्रोसेस होता है, सर्च कंसोल में जाएंगे, अपनी website का डालेंगे और फिर उसके बाद वो आप कर सकते हैं। अगर फिर भी कोई प्रॉब्लम होगी तो आप मेरे चैनल के थ्रू देख सकते हैं, कई वीडियोज मैंने बना रखे हैं सर्च कंसोल इंस्टॉल करने के लिए भी और एनालिटिक्स के लिए भी। सोशल आइकन्स ज़रूरी है क्योंकि सोशल मीडिया पे बढ़िया प्रेजेंस रहना एक रैंकिंग फैक्टर है। इसीलिए आप अपने जितने भी सोशल मीडिया है टॉप वाले, like Facebook, Instagram, Twitter, Pinterest वगैरह, लिंक्डइन वगैरह, इन पे जाके अपना प्रोफाइल पेज बनाइए और फिर उसको जो लिंक है उसको आप अपनी website पर डालिए, ये ज़रूरी है। आपकी website पे कोई थ्री जीरो वन एरर तो नहीं है, मतलब कोई यूआरएल ओपन करने पर ऐसा तो नहीं हो रहा है कि वो खुल ही नहीं रहा है, तो फिर आप उस एरर्स को फिक्स करिए। एक फोर जीरो फोर एरर होता है, मतलब नॉट फाउंड, अगर इन केस कोई कोई पेज आपका ओपन नहीं हो रहा है, चाहे कोई भी प्रॉब्लम हो रही है, तो एक फोर जीरो फोर एरर मतलब टेम्पोरली जो एरर का दिखाता है कि आ, मतलब कि जो टेम्पोरली एरर का जो इशू दिखाता है वो यूआरएल होना चाहिए।
अब डॉट, अब देखिए dot H T X S file या फिर robot dot T X T file, ये दोनों होने चाहिए। रोबोट डॉट टी एक्स टी से आप ये Google को बताते हैं क्या क्या इंडेक्स करना है, क्या फॉलो करना है, क्या नहीं करना है। तो एक robot dot T X T file आप क्रिएट करके और उसमें आप डिफाइन कर सकते हैं। या फिर dot S X dot H T X S file की भी ज़रूरत पड़ती है, जैसे कि आपका कोई थ्री जीरो वन रिडायरेक्ट करना है तो dot H T X S file के थ्रू होती है। तो मतलब dot H T X S file के थ्रू कई सारे आ, सारी चीज़ें होती हैं, तो आप ये दोनों क्रिएट कर सकते हैं। और वो दोनों को एक्चुअली आपका जो डेवलपर होगा वो ऑलरेडी करके रखे रहेगा। डॉट एच टी एक्स तो ज़्यादातर इसमें करता ही है। रोबोट डॉट टी एक्स टी आप शुरुआत में नहीं भी कर रहे हैं, जब जरूरत पड़ेगी तो उसको कर, कर दीजिएगा, कोई इशू नहीं है, बट आपको ऐसे भी करना चाहिए। आप किसी Website पे जाकर देख लेंगे रोबोट डॉट टी एक्स टी कैसा दिखता है, और फिर वहाँ से जाके आप अपनी Website के लिए भी वैसा ही आप अपना बना सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल मैं आपको अपनी Website के लिए दिखा रहा हूँ। अब यहाँ पे Sanjay Choubey dot com slash robots robots dot T X T, ये देखिए इस तरीके से अलाउ मैंने डब्ल्यू पी एडमिन को डिसअलाउ कर दिया है। मतलब एक तरह से रोबोट डॉट टी एक्स टी तो डिसअलाउ के लिए होता है, बट यहाँ पे आप अलाउ का भी डाल सकते हैं। आप यहाँ पे पूरा साइट मैप भी डाल सकते हैं, ताकि जब क्रॉलर आएगा ही तो डिसअलाउ देख रहा है कि नहीं यहाँ नहीं जाए तो अलाउ भी तो देखेगा, तो बेनिफिट ही है, कोई घाटा नहीं है। तो ये ऐसा कर सकते हैं। और dot S T x S का तो एक्चुअली वो ऐसे ऐसा देख दिख नहीं सकता, आपको पब्लिक एच टी एम एल में जाना पड़ता है सी पैनल में। और dot S T x S कुछ स्पेशल पर्पज़ के लिए होता है, जैसे कि Website में इंडेक्स और स्लैश इंडेक्स वाला मैंने एक जो वीडियो बनाया था आपने देखा होगा, कोई कोई website index dot H T M L से ओपन होती है होम पेज पर क्लिक करते ही, तो उसको अगर सॉल्व करना है तो वो dot dot H T X S के थ्रू होता है। तो ये डॉट ये आपका ऑन पेज का के लिए हुआ कि मतलब जो शुरुआत की Website है बिल्कुल स्टार्टिंग से SEO हो रहा है, तो ऑन पेज में क्या क्या करना पड़ता है वो मैंने आपको एक्सप्लेन कर दिया। अब चलिए ऑफ पेज में स्टार्ट करते हैं। ऑब्वियसली आपको लो, अगर लो, अगर लोकल Website है, लोकली रैंक कराना है तो लोकल लिस्टिंग बहुत ज़रूरी है। लोकल लिस्टिंग जैसे कि अगर आप इंडिया में हैं तो आपको जस्ट डायल, सुलेखा और इस तरीके की जितनी वेबसाइटें हैं वहाँ पे आपकी आपका प्रेजेंस होना ज़रूरी है, ठीक है ना। आप क्लासीफाइड सबमिशन भी कर सकते हैं यहाँ से, तो वैसे नो फॉलो बैकलिंक्स मिलेगा, बट बेनिफिट ये होता है कि थोड़ा सा इंस्टेंट आपको कुछ ट्रैफिक मिल जाएगा और कुछ पॉसिबिलिटी है कि आपको कुछ लीड्स भी मिल सकते हैं। तो आप क्लासीफाइड सबमिशन लाइक क्विकर पे ऐड चलाना, ओएलएक्स पे ऐड चलाना, Facebook वगैरह पे ऐड चलाना, ये सब आप कर सकते हैं, ठीक है। मतलब ऐड चलाने का मतलब मैं कोई पेड ऐड के लिए नहीं कह रहा हूँ। Facebook और क्लासिफ क्लासीफाइड साइट्स पे जो कि ऐड पोस्टिंग साइट्स होती हैं लाइक क्विकर और OLX, इन पे ऐड पोस्ट करने के लिए मैं बोल रहा हूँ, जो कि फ्री वाला होता है, कोई मतलब पेड की जरूरत नहीं है। इसके बाद देखिए ब्लॉगिंग काफ़ी ज़रूरी होता है, क्योंकि ब्लॉगिंग से आपको डू फॉलो बैकलिंक मिलता है।
जैसे कि देखिए, मैं बार बार आपको डू फॉलो नो फॉलो इसलिए बोल रहा हूँ कि डू फॉलो जो बैकलिंक होता है ना, उसको Google एज ए लिंक समझता है, बट नो फॉलो आपको दिखता है वो लिंक है, बट नो फॉलो मतलब उसको फॉलो ही नहीं करना, मतलब एज ए टेक्स्ट समझता है। तो आपको ज़्यादातर डू फॉलो बैकलिंक्स बनाने पर ध्यान देना चाहिए। तो ब्लॉगिंग से आपको डू फॉलो बैकलिंक मिलेगा। जैसे आपने ब्लॉगर पे जाके एक ब्लॉग बना दिया, और आप अगर आपको ब्लॉगर पे ब्लॉग बनाने में कोई प्रॉब्लम है तो आप मेरे वीडियो को देख सकते हैं, मैं ऑलरेडी एक वीडियो बनाया हूँ, मैं उसका डिस्क्रिप्शन में लिंक भी डाल दूँगा। तो ये अगर जाके ब्लॉगर वगैरह पे ब्लॉग बना के और फिर वैसे आप कर सकते हैं, काफ़ी ज़रूरी होता है ये। सोशल बुक मार्किंग आपको पता ही है, ऑफ पेज का एक पार्ट है, और ये सोशल बुक मार्किंग भी आपको करना चाहिए। जैसे जो टॉप की सोशल बुक मार्किंग साइट है, ऐसी वैसी साइटों से ना करिए, क्योंकि फिर आपको प्रॉब्लम भी हो सकती है। जो टॉप की साइट है वहाँ पे जाकर सोशल बुक मार्किंग प्रोसेस कर सकते हैं। आर्टिकल भी अगेन जो बड़ी बड़ी साइट है वहीं पे आर्टिकल सबमिट कीजिए, ऐसी ऐसी साइटों पर ना कीजिए जिसकी डोमेन अथॉरिटी कम हो। इमेज, वीडियो और डॉक्यूमेंट सबमिशन भी किया करिए। इमेज सबमिशन साइट्स होती है, इन्फोग्राफिक सबमिशन साइट्स होती है। इमेज जैसे कि पिंटरेस्ट वगैरह है, वीडियो जैसे कि यूट्यूब वगैरह है, डॉक्यूमेंट जैसे कि पावर शो डॉट कॉम वगैरह है। यहाँ पे जाके आप अलग अलग तरीके के डॉक्यूमेंट्स कंटेंट बना के आप उस पर अपलोड करके और बैकलिंक ले सकते हैं। कंटेंट के अंदर एक यूआरएल डालना ज़रूरी है ताकि आपको बैकलिंक मिले, और जो यूआरएल हो वो सर्विस स्पेसिफिक हो। जैसे कि आप किसी सर्विस को, किसी कीवर्ड को रैंक करना चाहते हैं तो वो कीवर्ड को वहाँ पे डाल के और फिर उस पर जो आपका पेज बना हुआ वो वो ऐड करके और फिर वैसे करते हैं, ठीक है ना। जैसे देखिए डॉक्यूमेंट सबमिशन के मैंने मैंने ऑलरेडी पेज बनाया है, इमेज और वीडियो के लिए ऑलरेडी पेज बनाया है, तो मैंने उसको देखिए यहाँ पे लिंक किया है। तो उसी तरीके से आपको भी लिंक करना है। फॉरम एंड क्वेश्चन आंसर भी जरूरी है। जैसे कि आप कोरा का एग्जांपल दे रहा हूँ, कोरा पे जाके आप आपका जो भी आपका जो सर्विस है वो अगर आप पोस्ट करते हैं तो कोरा से बहुत अच्छा खासा ट्रैफिक मिलता है। ब्लॉग कमेंटिंग, जो आपका जो बिजनेस है उससे रिलेटेड जो ब्लॉग्स होते हैं, फ्री के ब्लॉग्स होते हैं, वहाँ पर जाकर आपको कमेंट करना चाहिए। बड़े बड़े ब्लॉग्स पे करना चाहिए। वैसे ब्लॉग स्पॉट वगैरह पे भी कर सकते हैं, बट जो बड़े बड़े ब्लॉग्स हैं उन पे जाकर करेंगे तो आपको काफ़ी अच्छा रिस्पॉन्स मिलेगा, वहाँ से आपको बैकलिंक्स भी मिलने के चांसेस अच्छे खासे रहते हैं। लास्ट चीज़ ये है कि देखिए अभी थोड़ा सा सोशल भी रहना ज़रूरी है आपको। आ, जो आपका जो Website यूआरएल है उसका प्रेजेंस ऑनलाइन रहना चाहिए सोशल मीडिया पे, तो थोड़ा शेयर वेयर करते रहिए, तो वो वो भी एक रैंकिंग सिग्नल है, इससे भी आपको बेनिफिट मिलेगा। तो दोस्तों इस तरीके से जो मेन मेन फैक्टर्स हैं जो एक नई Website के लिए करने होते हैं, ये मैंने सारा कुछ एक्सप्लेन कर दिया है। और देखिए वैसे तो ओवर 200 रैंकिंग फैक्टर्स आपको पता ही है, आप आप करते रह जाइए, आपके लिए बहुत सारे ऑप्शंस ही हैं, करते आपको करते जितना भी करना है। लेकिन इतने जो हैं प्रोसेस मेरे हिसाब से मोर देन इनफ है स्टार्टिंग के लिए। फिर आप जैसे जैसे समझे वैसे वैसे और उसमें ऐड कर से करते चले जाएंगे, ठीक है। लाइक कंटेंट को ऐड करना है, इम्बेड करने के लिए, जैसे कि आपने लोकल लिस्टिंग किया है उसमें मैप को इम्बेड कर दिया, वीडियो को इम्बेड कर दिया, इस तरह से आ, मतलब कि उसकी वैल्यू को बढ़ाना कंटेंट की। तो कई तरीके होते हैं SEO करने के, लेकिन अभी के लिए जो है बेसिक जो SEO होना चाहिए, जो कि एक रैंकिंग के लिए एटलीस्ट जो साइट कहीं दिखती ही नहीं है और वो अचानक से फर्स्ट सेकंड पेज पे लाने के लिए ये जो है जो प्रोसेस है आपको बहुत हेल्प करेगा। तो आई होप आपको ये जो पोस्ट है ये अच्छा लगा होगा। फिर भी अगर आपको कोई डाउट है तो आप मेरे से कमेंट सेक्शन में पूछिए। मेरे नेक्स्ट वीडियोज़ को देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए और वीडियो को लाइक करिए। Thank you so much for having here.